क्या आपके अमरूद के जो फूल हैं वो फल बनने से पहले ही गिर जाते हैं, फल बन ही नहीं पाते हैं? तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा आप अपने अमरूद के पौधे पर ज़्यादा फल कैसे पा सकते हैं और फूलों को कैसे गिरने से रोक सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस अमरूद के पौधे पर इसी तरह फल लगे हुए हैं। जिन पौधों पर फूल आ जाते हैं वो फल बनने से पहले ही गिर जाते हैं। तो वो क्या वजह होती है दोस्तों, मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम जान लेते हैं, अगर हमें अमरूद के पौधे पर ज़्यादा फल लेने हों तो हमें क्या करना चाहिए। दोस्तों आप अमरूद के पौधे पर दो तरीके से फल ले सकते हैं, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक तरीके से ज़्यादा फल आप पा सकते हैं। अगर आप ऑर्गेनिक तरीके से लेना चाहते हैं फल तो आपको करना ये है, अगर ज़मीन में आपका पौधा लगा हुआ है या गमले में, अगर गमले में लगा हुआ है पौधा आपका तो चौदह इंच से गमला आपका बड़ा होना चाहिए, मैक्सिमम चौदह इंच का तो होना ही चाहिए। अगर ज़मीन में लगा है तो इससे अच्छी बात कोई हो ही नहीं सकती। तो आपको करना ये है कि कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद आप यूज कर सकते हैं पौधे में। पौधे में आप इसे एक बार महीने में यूज कर सकते हैं। तो इससे होता ये है कि पौधे का विकास बहुत अच्छा चलता है। पौधे पर जितने भी फूल बनते हैं वो फल में बदल जाते हैं। और ध्यान रखें कि पौधे को प्रॉपर लगभग पाँच से छः घंटे की धूप अवश्य मिलना चाहिए। अगर पौधे को प्रॉपर धूप मिलेगी तो पौधे की जो ग्रोथ है वो अच्छे से चलेगी। जो फल गिर जाते हैं और जो फूल आते हैं वो फल बनने से पहले भी गिर जाते हैं, तो ये समस्या आपके पौधे पर बिल्कुल नहीं आएगी। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों इस छोटे से अमरूद के पौधे पर कितने फल लगे हुए हैं। दोस्तों अभी भी इस पौधे पर धूप है और इसके अलावा पानी का हमें खास ध्यान रखना है। पौधे में आप पानी टाइम पर दें तो पौधे का जो विकास है वो बहुत अच्छा चलता है। अगर हम अपने पौधे को धूप में नहीं रखते हैं, अगर पानी लेट करते हैं तो पौधे के जो फूल हैं वो गिरने लगेंगे, जो फल बन भी चुके हैं वो काले होकर गिर जाएंगे। तो चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं उस fertilizer के बारे में जिससे कि पौधे पर ज़्यादा फल आने लगेंगे और एक भी फूल नहीं गिरेगा। तो दोस्तों आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये मैंने लिया हुआ है पोटेशियम सल्फेट जीरो जीरो पचास। इससे होता ये है कि पौधे में जब आप इसे डालते हैं तो पौधे पर ज़्यादा फूल आने लगते हैं। जब ज़्यादा पौधे पर फूल आएंगे तो वो फल में बदल जाएंगे। तो इसका काम ये है कि पौधे पर फल ज़्यादा लाने का।
तो दोस्तों ये मैंने एक पौधे के लिए एक चम्मच लिया हुआ है। तो और इसे मैं लगभग आधा लीटर पानी में इसे मैं घोल लूँगा। इसे मैं पौधे में सीधा नहीं डालूँगा। अब इसके अलावा दूसरी चीज़ आप जो देख रहे हैं, ये मैंने ली है क्रॉप स्टार। इससे होता ये है कि जो पौधे में नमी बनाए रखती है, पौधे पर जो फल आता है उसे बड़ा करने में ये बहुत मदद करती है। तो आपको ये भी एक चम्मच लेनी है अगर आप इनऑर्गेनिक तरीके से पौधे से ज़्यादा फल लेना चाहते हैं तो। तो ये दोनों चीज़ें मैंने एक एक चम्मच ली हुई है। इससे पौधे का जो फल है वो बहुत बड़ा हो जाता है और इससे आती है वो बहुत अच्छी आती है। तो चलिए दोस्तों अच्छे से मैं इसे एक बार घोले लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों मैंने अच्छी तरीके से मैंने घोल लिया है। घोल देने के बाद में कुछ इस तरीके से ये fertilizer अब बनके तैयार हो चुका है। एक बार इसे मैं हिला लूँगा और उसके बाद में इसे मैं अमरूद के पौधे में अच्छी तरीके से यूज कर लूँगा। तो इस fertilizer को आप आसानी से अपने पौधे में दे सकते हैं। तो चलिए इस fertilizer को मैं जल्दी से डाले देता हूँ। और ये fertilizer आप महीने में इसको भी आप एक बार डाल सकते हैं। बस एक बार डालिए, अमरूद का पौधा फलों से भर जाएगा। तो चलिए जल्दी से इसे हम डाले देते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको आज की हमारी यह वीडियो अवश्य पसंद आई होगी। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एक बार लाइक एक बार ज़रूर शेयर करें। तो दोस्तों मैं आपसे अगली वीडियो में फिर मिलूंगा किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.